आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ collar cutting. Collar cutting में एक कॉलर नहीं होंगे, मैं कोशिश करूँगा कि जितने तरीके की कॉलर होती है सभी को इस वीडियो में कवर कर लूँ। जैसे मैं फ्रॉक कॉलर हो गया, कोट कॉलर हो गया, राउंड नेक कॉलर हो गया, हाई नेक कॉलर हो गया और शर्ट कॉलर हो गया, जितने भी तरह के हुआ कॉलर होती है उस सभी तरीके की कॉलर कटिंग करना मैं बताऊंगा इस वीडियो में। प्लस उसके साथ गले की कटिंग भी कोशिश करूंगा कि बताते चलूं ताकि आपको प्रॉपर ढंग से समझ में आए कि कौन सी गला कौन सी कॉलर में बैठेगा और सेट होगा। ये सारे तरीके मैं आपको बकरम के ऊपर और कुछ कपड़े के ऊपर कटिंग करके बताऊंगा ताकि आपको समझ में आए। अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरीके की वीडियो मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैं इस कपड़े पे आपको पहले सबसे पहले आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि कॉलर आप किसी भी तरीके की कटिंग करें, यानी कॉलर कोई भी हो, लेकिन उसका शोल्डर जो काटने का तरीका है वो एक ही होता है, ठीक है। इस कपड़े पे पहले मैं आपको शोल्डर कटिंग बता देता हूँ ताकि आपको डाउट्स क्लियर हो जाए। उसके बाद हम गला और कॉलर काटते हुए चलेंगे एक एक करके, जितने भी तरीके की होती है। आप वीडियो में बने रहिए, आपको इसमें से जो भी कॉलर कटिंग करना है वो आप कटिंग कर सकते हैं, ठीक है। मैंने एक कॉलर वाली kurti कटिंग कैसे की जाती है उसे प्रॉपर वीडियो बनाया है, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं कि ये हमारा एक शोल्डर का निशान लगा हुआ है, ठीक है, जो छः इंच पे है, तो हम इसी के हिसाब से काट देंगे और नॉर्मल हम इसको एक शेप दे देते हैं ताकि आपको समझ में आए। अब ब्लाउज में और कुर्ती में दोनों में शोल्डर अलग-अलग होते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या करेंगे हम कि कुर्ती के लिए हम बता रहे हैं, तो कुर्ती में हम यहाँ पे एक इंच डाउन रखेंगे, आप इसमें सवा इंच भी डाउन रख सकते हैं। और गला जो है हम इसमें तीन इंच यानी साढ़े तीन इंच पे रखेंगे, ठीक है। और इसको इसको हम मिला देंगे। तो कॉलर वाली कुर्ती में क्या है कि जितने भी तरीके की कॉलर कटिंग करेंगे उसमें सबसे ध्यान रखने वाली बात यह होती है कि आपने अगर शोल्डर का जितना भी नाप लिया है, समझ लीजिए आपने शोल्डर का नाप चौदह इंच लिया है, तो या तो आप चौदह इंच पूरा रखें या एक इंच आप उसमें और प्लस कर दें, समझे। एक इंच और प्लस करेंगे पंद्रह इंच, तो चौदह इंच रेडी होगा। अगर थोड़ा शोल्डर कोई व्यक्ति कम पहनता है, शोल्डर कम वाली, तो उसमें चौदह इंच आपने नाप लिया था, चौदह इंच पूरा रखें। समझ लीजिए बारह इंच है तो बारह इंच पूरा रखें। इस तरीके से आपको शोल्डर की कटिंग करना है। और जो डाउन है, ये डाउन भी आपको सभी में करना है, जितने तरीके की कॉलर कटिंग करेंगे सब में आपको ये डाउन जो है एक इंच, सवा इंच और पौना इंच, इसके हिसाब से डाउन करते जाना है, ठीक है। समझ लीजिए आप एक इंच भी रख सकते हैं, सवा इंच भी रख सकते हैं और पौना इंच भी रख सकते हैं।
तो ये डाउट आपका क्लियर हो गया होगा। अब क्या है कि ये फ्रंट में जो है ना, इतना इसमें गहराई भी देना ज़रूरी है, ठीक है, और ज़्यादा भी गहराई आपको नहीं देना है, नहीं तो ये यहाँ पे सीने पे टाइट हो जाएगा। ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। काट लेते हैं, यहाँ तक आएगा, ठीक है। तो हम कटिंग कर लेते हैं ताकि आपको समझ में आए। देखिए ये आपको समझने के लिए मैंने कटिंग कर दिया है ताकि आपको प्रॉपर समझ में आए कि बॉडी ये है तो इसमें कॉलर हमें कैसे फिट करना है, ठीक है। अब हम सबसे पहला जो कॉलर की कटिंग करेंगे वो फ्रॉक कॉलर है राउंड में, जो आप देखेंगे कि किस तरीके की कॉलर होती है। तो उसके लिए हमें क्या करना है कि गला का निशान जो है हम चार इंच पे लगाएंगे, ठीक है। इस इधर से आप ये साइज के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, यानी बड़ा साइज है तो आप सवा चार या साढ़े चार ले सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं ले सकते हैं। और ऐसे में नेक साढ़े तीन इंच हम रख रहे हैं, आप इससे कम भी कर सकते हैं। और इसको पूरा का पूरा हम गोल शेप देंगे, ठीक है। ये फ्रंट का हुआ। और बैक में जो है दो इंच पे डिप देंगे, ठीक है, इस तरीके से। अभी आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन अब हम जब कॉलर कटिंग करेंगे तो आपको समझ में आएगा। इस कॉलर की कटिंग करने के लिए मैंने ये फ्यूजिंग लिया है, जिसमें ये साढ़े नौ इंच है, दस इंच तक ले सकते हैं आप, और ऐसा में साढ़े छः इंच है, ठीक है। तो आप ये नेक और इसकी हिसाब से इसकी लंबाई और चौड़ाई ले सकते हैं, आपका गला जितना भी हो उसके हिसाब से। ये हमारा समझिए चौंतीस साइज़ के हिसाब से है, छत्तीस अड़तीस में थोड़ा पाव पाव इंच आप बढ़ा सकते हैं, ठीक है ना। तो इसको ध्यान समझिएगा कि एक कॉलर जो है वो कटिंग होती कैसे, इसमें बहुत सारे लोग मिस्टेक करते हैं, तो थोड़ा आप आराम से देखिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे इधर से डेढ़ इंच पे एक निशान लगाएंगे ऐसा, ठीक है। और यहीं पे ये वाली जो है साढ़े तीन इंच उसको हम मेजरमेंट कर देंगे और इसको इसको हम ऐसा कर देंगे, ठीक है। समझिएगा आप पूरे तरीके से। उसके बाद क्या करना है आपको कि ए और ए दोनों मिलाकर, यानी समझिए यहाँ से यहाँ हमारा चार इंच है और ये कितना है दो इंच है, छः इंच है, ठीक है ना। ये दो इंच और ये चार इंच, तो छः इंच हुआ। तो हम छः इंच पे यहाँ से यहाँ का निशान लगाएंगे, देखिएगा, समझिएगा पूरे तरीके से यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे हम दो इंच छोड़ देंगे, ओके। अब ये वाले जो निशान लगाया हमने साढ़े तीन इंच, वो इधर पे भी लगाएंगे, ओके। और ये दोनों को हम सीधा कर देंगे।
समझिएगा इस तरीके से। ओके, अब इसको और इसको ऐसा ले लेंगे और हम इसको इसके हिसाब से, जो ये दिख रहा है ना, इसके हिसाब से हम राउंड कर देंगे। तो हम नॉर्मली इसमें सेव करके दिखाते हैं, लेकिन यहाँ तक जो है वही राउंड होना चाहिए। तो इस तरीके से इसको हम राउंड करेंगे और फिर इसको भी हम ऐसा राउंड कर देंगे। देखिए इस तरीके से, यही आपको करना है। ध्यान से दिख रहा है ना, ये राउंड आपको कर देना है, आपको पेंसिल से करना है। ये चौक से मैं मोटा मोटा इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए। और फिर इधर से ऐसा थोड़ा सा इसको बढ़ाते जाना है, ठीक है। यहाँ पे ऐसा मिला देना है और ये पॉइंट को जो है आपको इसमें मिला देना है। समझ में आया ये कॉलर। अब इसको हम कटिंग करके फिर आपको बताते हैं कि कैसा दिखेगा ये। ओके, पहले बाहर की भाग कटिंग करते हैं। ये कॉलर ज़्यादातर फ्रॉक में लगाया जाता है। तो ये हमारा आगे का भाग हुआ, ये हमारा पीछे का भाग हुआ। अब दिखेगा कैसा वो मैं आप दिखाता हूँ आपको मैं। देखिए इस तरीके से अब यहाँ पे फिट होगा, ये वाली भाग जो है यहाँ पे फिट होगा इस तरीके से। देखिएगा आप, यहाँ पे ये वाला जो भाग है वो यहाँ पे फिट हो जाएगा और ये वाला भाग जो है यहाँ पे फिट होगा। तो इस तरीके से आपका जो है ये कॉलर दिखाई देगा। तो ये हमारा पहला कॉलर का कटिंग हुआ सक्सेसफुली। अब हम चलते हैं दूसरे कॉलर की ओर। दूसरा जो है हम कोट कॉलर की कटिंग करेंगे। तो कोट कॉलर में क्या है कि आपको इस तरीके से ट्रायंगल काट लेना है। आपको जितना भी ये यहाँ के जो होता है कोट कॉलर चौड़ा रखना है, उससे आधा एक इंच एक्स्ट्रा रखना है। आधा इंच मार्जिन चला जाएगा और आधा इंच आपको मुड़ने में जाएगा, ठीक है। और उसके बाद गला सेम रहेगा। हम इसको कटिंग कर लेते हैं पहले गले को और फिर मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये वाले जो पल्ला है ना, इसको क्या करना है आपको ऐसा फैला लेना है, ठीक है। और फैलाने के बाद ये वाली जो भाग है, सीधा वाला भाग ऐसा रखना है, ऐसा, और इस भाग को भी ऐसा रखना है, ठीक है। ये बीच से कटा हुआ रहेगा या आप ज्वाइंट भी रख सकते हो। और यहाँ तक जो भी लंबाई आपको जहाँ से भी ओपन करना है वहाँ तक आपको क्या करना है, ऐसा सिलाई मारना है। यहाँ से ऐसा कच्चा सिलाई लगाना है यहाँ, और यहाँ तक लाना है सिलाई को, ठीक है, यहाँ तक। और यहाँ ला के यहाँ तक सिलाई लाने के बाद आपको छोड़ देना है, ऐसा ऐसा सिलाई मारना है। और इसको हम बाहर की ओर पलटी कर लेंगे यहाँ से। तो एक क्या होगा कि ये इस तरीके से नोच बन जाएगा यहाँ तक, ठीक है। और यहाँ से हम जो है दूसरी कॉलर ऐसा रहेगा, यहाँ से हम दूसरी कॉलर अटैच करेंगे ऐसा, ठीक है। तो हम दूसरी कॉलर कटिंग कैसे करेंगे वो देखिएगा ध्यान से।
देखिए, उसके लिए मैंने ये वाला जो फ्यूजिंग लिया है, ये चौड़ाई में मैंने लगभग चार पाँच इंच ले लिया है। तो आपको क्या करना है, यहाँ से यहाँ माप लेना है आधा, ठीक है। यहाँ से आधा ऐसा नापना है, कितना आ रहा है हमारा, चार इंच आ रहा है। और ऐसा में कितना है हमारा, सात इंच है, ठीक है। सात इंच है तो सात और चार ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह इंच होता है। तो पंद्रह इंच का हमारा कॉलर कटिंग होगा, ठीक है। उसके हिसाब से आपको माप लेना है कि कितना काटना है। पंद्रह के आधा होता है साढ़े सात, तो हम इसको साढ़े सात इंच पे ऐसा निशान लगाएंगे। ये कॉलर एकदम सीधा सीधा है और कोई तकलीफ नहीं होगी, परेशानी नहीं होगी आपको काटने में। ऐसा साढ़े सात इंच पे हम ऐसा निशान लगाएंगे। तो ऐसा पहले मोड़ कर हम काट के हटा लेते हैं ऐसा, ठीक है। और एक हम सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। सब बकरम की मदद से ही आपको कॉलर जो है बनाना है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है आपको कि यहाँ पे रखना है पौने दो इंच, ठीक है। यहाँ पे पौने दो इंच रखना है और यहाँ पे रखना है पौने तीन इंच, ठीक है। और इसको जो है ना यहाँ से यहाँ कर्व शेप बनाना है। कैसा बनाना है ध्यान से समझिएगा, ऐसा इस तरीके से शेप बनेगा। देखिए, बस आपको कुछ नहीं करना है, इस तरीके से शेप बनेगा। और ये जो निशान हम परफेक्ट पहले एक बार माप लेते हैं कि साढ़े सात हमारा है या नहीं, तो साढ़े सात जहाँ पे भी आता है वहाँ पे हम सीधा इसको लगा देंगे। ये लगभग सभी साइज में इतना ही आप रख सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा कॉलर हुआ और इसको हम कट कर लेते हैं। और ये वाला जो कॉलर है वो इस तरीके से बैठेगा। देखिए इस तरीके से यहाँ से अटैच करेंगे हम, यहाँ से जहाँ भी है ऐसा जो यहाँ पे पॉइंट बना रहेगा, ये वाला भाग पक्का रहेगा, ठीक है। ऐसा ये उड़ता हुआ रहेगा और ये पक्का हो जाएगा इस बॉडी, इस कपड़े के साथ में, ओके। तो ये ऐसा आएगा और यहाँ से ऐसा, और फिर इसको हम ऐसा ज्वाइन कर लेंगे। ये जो है हमारा एक कोट कॉलर के जैसा बनकर रेडी हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें कोई भी आपको परेशानी नहीं होगी, आप आराम से इसको इस फार्मूले से बना सकते हैं। मैं मशीन पे अगर बताऊंगा तो ज़्यादा टाइम लग जाएगा, तो सभी तरह के कॉलर इसमें कवर नहीं हो पाएगा, ठीक है ना। तो दोनों तरीका हमारा कंप्लीट हुआ, दो तरीके का कॉलर मैंने बता दिया। अब हम तीसरा कॉलर जो चलेंगे वो शर्ट कॉलर की ओर चलते हैं। जो शर्ट कॉलर कैसे बनाते हैं, तो सेम इसी तरीके है, लेकिन थोड़ा सा उसमें प्रोसेस अलग है शर्ट कॉलर में।
शर्ट कॉलर कटिंग करने के लिए मैंने एक फ्रेश पल्ला लिया है और ये निशान लगा दिए पहले ताकि आप लोग को समझ में आए। तो सबसे पहले आपको समझ लेना है गले की कटिंग और उसका कैसा मेजरमेंट है वो, उसके बाद हम कॉलर कटिंग करेंगे, ठीक है। यहाँ से हमने इसमें लिया है सवा तीन इंच, ठीक है। तो सवा तीन के डबल होगा साढ़े छः इंच, ठीक है, और वो बनने के बाद सात इंच हो जाएगा। और ऐसा में हम लेंगे चार इंच, जो साढ़े तीन इंच रेडी होगा, ठीक है। अभी सवा तीन यहाँ है तो सवा तीन हम यहाँ पे भी लेंगे और इसको हम बॉक्स बनाएंगे, फिर हम समझाते हैं आपको तरीका। ये रहा, ठीक है। अब शर्ट कॉलर में क्या होता है कि ओपन भी करते हैं इधर पे, हाँ, तो ओपन करने के हिसाब से होता है, तो अलग-अलग चढ़ा के आप कटिंग करें, थोड़ा इधर पे मार्जिन लेकर साइड में, ठीक है। हम सिर्फ समझाने के हिसाब से आपको बता रहे हैं। तो यहाँ से ऐसा, सॉरी, यहाँ से ये राउंड जो होगा ना, पूरा बहुत ज़्यादा राउंड नहीं होगा, ऐसा राउंड होगा, ऐसा इतना पे, ठीक है, इतना पे राउंड होगा। और यहाँ पे ओपन रहेगा, एक दूसरे के ऊपर चढ़ेगा को जो शर्ट कॉलर होता है, ठीक है, तो उसमें एक इंच इधर एक्स्ट्रा हो जाएगा, ठीक है ना। अब आपको दूसरे साइज में कैसे कटिंग करना है, कोई भी साइज हो तो उसमें तीन इंच से लेके और साढ़े तीन इंच के बीच में आपको नेक कटिंग करना है, और ये पौने चार इंच से लेके सवा चार इंच के बीच में डीप का कटिंग करना है। यानी जैसे कि समझ लीजिए अगर छोटा साइज है तो उसमें तीन इंच लीजिए, थोड़ा बड़ा है तो उसमें सवा तीन ले लीजिए, और, और थोड़ा बड़ा है तो साढ़े तीन ले लीजिए, ठीक है। और ऐसा में पौने तीन, पौने चार, चार, सवा चार, ऐसा करके आपको सभी साइज़ की कटिंग करना है। ऐसा नहीं कि जितना साइज़ बढ़ेगा उतना बड़ा साइज़ बढ़ाना है। दो साइज़ में जैसे कि अगर समझ लो बत्तीस चौंतीस है तो उसमें एक साइज़ रखो, छत्तीस अड़तीस है तो उसमें एक साइज़ रखिए, इस तरीके से करना है, ठीक है। ये हो गया। अब इसको हम मेजरमेंट करेंगे, नापेंगे कि हमारे जो गला में है वो कॉलर कितना लगेगा। तो ऐसा नापेंगे एक इंच इधर छोड़कर, क्योंकि हमारा एक इंच जो होता है वो शर्ट में एक्स्ट्रा होता है, वो एक दूसरे के ऊपर चढ़ता है कॉलर, ठीक है। तो ऐसा नापेंगे और यहाँ से मार्जिन छोड़ के ऐसा और ऐसा नापेंगे, तो इसमें हमारा अट्ठारह इंच लगेगा, ठीक है। जो नीचे का वो होता है वो अट्ठारह इंच का लगेगा, नौ इंच हुआ टोटल, तो अट्ठारह इंच का कॉलर हम कटिंग करेंगे, ठीक है। इसको रखते हैं हम साइड में और ध्यान से समझिए कैसे कटिंग होता है। ये वाला पल्ला हमने लिया है, अब इसमें हम एक सीधा सीधा निशान लगाएंगे। इस तरीके से सीधा निशान लगा देना है आपको, ठीक है। उसके बाद इसको हम पहले डबल कर लेते हैं, सॉरी आधा आधा में नहीं, डबल में बनाना है आपको। इसको ऐसा डबल फोल्ड रखना है।
अब 9 इंच आपको ऐसा माप लेना है, यहाँ तक हमारा 9 इंच आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे जो है आपको पौने दो इंच रखना है बीच में, ठीक है। और यहाँ पे नापना है आपको 8 इंच, वो वाला 1 इंच कम रहेगा उससे, ठीक है, 8 इंच। और यहाँ पे रखना है अढ़ाई इंच। ये लगभग सभी साइज में इस तरीके से आप कॉलर बना सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ऐसा सेप पट्टी लेना है आपको और इस तरीके से यहाँ से जहाँ 16 इंच है ना वहाँ से आप मिला सकते हैं आराम से। देखिए यहाँ पे 16 इंच है तो यहाँ से यहाँ मिला सकते हैं आप। तो देखिए कैसा मिलाते हैं हम, इस तरीके से इसको यहाँ तक जाने देंगे हम, ठीक है, यहाँ तक। अब ये वाला और ये वाला सीधा कर देंगे हम इस तरीके से, देखिए कैसे बनता है। और इसको भी हम ऐसा रखेंगे, हाँ, जितना चाहिए आपको उसके हिसाब से, ठीक है। उसके बाद बैंड पट्टी जो है, ये बैंड कटेगा तो बैंड आपको जितना चौड़ा रख सकते हैं, हम इसमें जो है सवा इंच रखेंगे बैंड। बैंड एक जैसा ही रहेगा सब जगह पे। और इसको और इसको लेना है यहाँ से और ऐसा इसमें भी सेम 16 इंच से निशान लगा देना है। अब इसको आप चाहे तो ऐसा दे सकते हो। और यहाँ पे जो है ये वाला भाग थोड़ा सा ऐसा हो जाएगा, ठीक है, ऐसा देखिए इस तरीके से। तो इस तरीके से हमारा जो है शर्ट की कॉलर बनता है। आप इससे कम भी दे सकते हैं। तो ये भाग जो है यही भाग अटैच होगा हमारा एक गला में, तो इसी को हमको 18 इंच रखना है। इस तरीके से नाप कर देख लेना है, नौ दूना अट्ठारह इंच। ये परफेक्ट आपका कॉलर जो है shirtcollar तैयार हो गया, ठीक है। इसको हम कटिंग करके आपको बताते हैं। देखिए इस तरीके से ये हमारा शर्ट का कॉलर बना। अब इसको जो चिपकाना है वो चीज़ समझिए कैसे बनाते हैं, कॉलर कैसे बनाएंगे। वो ऐसा कपड़ा लेना है आपको, इसको ऐसा रखना है ऐसा, और इसको ऐसा, देखिए ऐसा।
ठीक है। और ये वाला, ये वाला भाग आपको अटैच कर देना है इसमें, ठीक है। चाहे आप ऐसा भी बना सकते हो। तो इस तरीके से भी बनता है रेडीमेड कॉलर। यहाँ पे चिपकाने के लिए आपको यहाँ पे एक इंच का मार्जिन देना है, ठीक है, ताकि आधा मार्जिन इसमें जाए और आधा मार्जिन इसमें आए, और इधर भी मार्जिन इधर भी मार्जिन, ऐसा करके आपको कॉलर को चिपका लेना है और फिर पलटी करके बना देना है, ठीक है। तो ये हमारा शर्ट का कॉलर जो है वो भी रेडी हो गया। तो चौथा कॉलर जो होगा हमारा वो स्टैंड कॉलर यानी हाफ कॉलर जो होता है वो कॉलर हम कटिंग करेंगे। तो वो कैसे कटिंग करते हैं वो चीज़ आप ध्यान से समझिएगा। स्टैंड कॉलर की गला पहले हम समझ लेते हैं। हाफ कॉलर कटिंग करने के लिए क्या करते हैं लोग कि बहुत सारे गला जो रखते हैं, गला रखने का तरीका उन लोग का वो मैं बताता हूँ आपको। तो यहाँ से समझिए सात इंच, ठीक है, और ऐसा गला रखते हैं, ऐसा रखते हैं गला, ठीक है, इस तरीके से गला होता है। और यहाँ से हाफ कॉलर लगाते हैं, यहाँ से, यहाँ से लगाते हैं और ऐसा घूम के ऐसा आता है। तो अब ये समझिए कि ये स्टैंड कॉलर और हाफ कॉलर जो है वो कैसा कटिंग होता है। इसको पहले मेजरमेंट कर लेते हैं यहाँ से यहाँ तक की कि कितना आता है। तो ऐसा करके रखना है टेप ऐसा और ऐसा घुमा देना है, ठीक है। इसमें आता है छः दूना बारह, एक तेरह इंच का कॉलर इसमें कटेगा। अब ये कॉलर कटिंग करना बिल्कुल ही सिंपल है और बनाना भी बहुत सिंपल है, ठीक है। तो इसको भी हम इस तरीके से रखते हैं, एक सीधा निशान लगाते हैं और उसके बाद ऐसा इसको तेरह इंच हम मापेंगे सीधा सीधा, ठीक है, यहाँ तक आएगा। अब इसकी चौड़ाई कुछ भी रख सकते हैं आप, यानी सवा इंच, डेढ़ इंच, इसमें हम डेढ़ इंच वाले बताते हैं। ये रहा डेढ़ इंच का कॉलर, ठीक है। और ये आएगा ऐसा और इसको थोड़ा सा शेप, बस इतना ही होता है स्टैंड कॉलर में। हम इसको कटिंग करके दिखाते हैं आप। देखिए बेसिक इसी तरीके का होता है। तो यहाँ से देखिए ऐसा होता है अटैच, ऐसा होता है ना अटैच, ऐसा रहता है कॉलर। तो यहाँ से ऐसा देखिए इस तरीके से हमारा परफेक्ट आ गया कॉलर। बस इतना ही रहता है स्टैंड कॉलर में। और फार्मूला भी सेम है, यानी अगर आपका साइज बड़ा है तो आधा इंच बढ़ा देना है टोटल पाव इंच, अगर छोटा है तो पाव इंच कम कर देना है, लेकिन फार्मूला आपको यही यूज करना है, दूसरा फार्मूला यूज नहीं होगा गला कटिंग करने में, ठीक है। अब डीप आपको जितना रखना है और नीचे की शेप जो भी देना है आप दे सकते हैं, लेकिन स्टैंड कॉलर जो होता है हाफ कॉलर वो यहाँ से तीन इंच पे ही लिया जाता है, लगभग तीन इंच पे, आप ज़्यादा भी रख सकते हैं, तीन इंच पे रहता है तो ज़्यादा बेटर दिखता है और सुंदर दिखता है इस तरीके से, ठीक है। तो हमारा ये स्टैंड कॉलर और शर्ट कॉलर वो भी हो गया।
अब हम चलते हैं जो राउंड कॉलर होता है मेन, वो कटिंग कैसे करते हैं उसके तरफ, ठीक है। गला की कटिंग करेंगे और फिर समझाएंगे कैसे कटिंग करना है आपको, ठीक है। तो जो निशान है ये गले का यही वाला रहेगा, इसमें भी हमको बदलने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब हम जो मार्जिन है यहाँ पे जो भी ओपन रखना है या गला कोई भी तरीके का रखना है, चलो हम इसको एक काट के दिखा देते हैं आपको। और जो गला का गहराई होगा वो यही वाला होगा, देखिए ऐसा इस तरीके हुआ ना। अब इसमें यहाँ से यहाँ कॉलर फिट होगा, तो ये कितना आता है हमारा मेजरमेंट उसके हिसाब से हम इसको भी अटैच करेंगे कॉलर। और कटिंग करने का हम सरल विधि बताएंगे। इस टेप को भी ऐसा रखना है यहाँ से इस तरीके से, और यहाँ से मार्जिन छोड़ते हुए ऐसा देख लेना है। इसमें हमारा 16 इंच का कॉलर लगेगा, ठीक है, आठ दूना सोलह। डबल फोल्ड करेंगे और एक सीधा निशान फिर से लगा देंगे हम ऐसा, ठीक है। और ये नेक जितना हमने रखा है, समझिए इसमें मैंने रखा है सवा तीन इंच, तो यहाँ पे भी हम सवा तीन इंच पे निशान लगा देंगे ए, ठीक है, इस तरीके से। एकदम सिंपल तरीका बताऊंगा आपको मैं कटिंग करने का। और ए वाला भाग ऐसा ले लेना है, देखिए ए लेना है और इसको ऐसा रख देना है इस तरीके से, ओके। और बस फिर क्या है, एक कॉलर हमारा कट गया है। थोड़ा सा बड़ा रखना है, हम बाद में मिलाएंगे। इस तरीके से हमारा ये कॉलर जो है हो गया। अब आपको जितना भी चौड़ा रखना है उसके हिसाब से आपको ऐसा माप माप के निशान लगा लेना है इस तरीके से, ठीक है। हम जजमेंट से निशान लगा देते हैं, खाली आपको हमको समझाना है। देखिए इस तरीके से ये गला जो है ना एकदम बिल्कुल परफेक्ट बैठ जाएगा। ये वाला भाग, ये वाला जो भाग है ये जुड़ेगा कंधे उसमें, इसमें ये वाला जो भाग है वो इसमें जुड़ेगा, ठीक है। तो इसको हम कटिंग करते हैं। देखिए इस तरीके से कॉलर कटिंग होगा। और उसके बाद क्या करना है आपको, ऐसा रख कर ऐसा, और यहाँ से ये वाला भाग ऐसा आएगा, ऐसा रख कर ऐसा मार्जिन लेते हुए और ऐसा मिलाना है। देखिए कितना परफेक्ट बैठ रहा है कॉलर, है ना। और आपको यहाँ पे ध्यान से देखिएगा दो मिनट, यहाँ पे अब यहाँ पे आपको जो भी शेप चाहिए उस हिसाब से आप शेप रख सकते हैं। क्रॉस है तो हम क्रॉस वाली शेप देंगे ऐसा, ठीक है।
देखिए ऐसा। अब ये हमारा जो कॉलर है वो एकदम परफेक्ट बैठेगा। देखिए ऐसा बैठ जाएगा, कितना अच्छे तरीके से बैठेगा, समझे। तो लेकिन आपको जो है गला यानी कॉलर के कटिंग जो करना है, शोल्डर कंधी जोड़ने के बाद ही कटिंग करना है। मैं ये सिखाने के व्यू से इस तरीके से बता दिया है। तो वीडियो की साइज जो है बहुत बड़ा हो गया है, ठीक है, और सारी कॉलर हमारा कटिंग हो चुका है। अब बाकी जो बच गया कॉलर वो हम दूसरे वीडियो में कवर करेंगे। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया और इससे हेल्प मिला है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपका जो वीडियो है उससे हमें हेल्प मिला है। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।